नमस्कार, स्वागत है आपका tc boutique में। इस वीडियो में हम matka gala cutting और stitching करेंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताएँ किस तरीके से बनाना है और सिंपल और आसान तरीका मैं इसमें बताऊंगा, जिससे आपका एकदम गला परफेक्ट बनेगा। जितना भी बड़ा गला बनाना है उससे चौड़ाई में एक इंच ज़्यादा, लंबाई में एक इंच ज़्यादा आप बुकरम ले लें, या फिर उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, डेढ़ इंच, डेढ़ डेढ़ इंच बढ़ती ले सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर अब हम इसको फोल्ड करते हैं। ऊपर का जो हिस्सा है वो हम रखेंगे तीन इंच यानी कि छः इंच का गला। उसके बाद हम सवा तीन इंच यहाँ पर निशान लगा लेंगे और इसको हमको यहाँ से सीधा कर लेना है। अब यहाँ पर हम लगाएंगे दो इंच एक सूत। आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, चाहे तो दो इंच भी कर लें, चाहे आप पौने दो कर लें, तो जितना इच्छा हो उतना आप कर सकते हैं। यहाँ पर की गैपिंग, गले की जो लंबाई है वो हम रखेंगे दस इंच की, जो कि हमारा साढ़े नौ तैयार आ जाएगा। इधर भी मार्किंग कर लेंगे ये और ये, इसकी हमको नाप लेनी है। तो यहाँ पर ये आ रहा है हमारा सात इंच में एक सूत कम, यानी कि साढ़े तीन इंच थोड़ा सा कम। यहाँ पर ये निशान लगा लिया। उसके बाद आपको जितना यहाँ पर फैलाना हो आप उतना फैला सकते हैं गला। तो यहाँ पर की जो गहराई है वो हम रखेंगे पौने चार यानी कि साढ़े सात इंच। तो ये हमने इस तरीके से निशान लगा लिया। और यहाँ पर अब हमको कैसे लगाना है, अब आपको ये प्रकार लेना है ये, और पेंसिल में हम लगाएंगे। इसको हम बराबर करते हैं। इसके बाद हमको खोलना है इसको। अब यहाँ से हम नापेंगे, यहाँ पर हमको रखना है और यहाँ से हम नापेंगे ये। और इधर साइड से तो देखिए इधर ज़्यादा आ रहा है यहाँ पर निशान से, तो हमको थोड़ा सा पीछे करना होगा इसको। और यहाँ पर ये ये इधर साइड में और ये इधर साइड में। तो देखिए इस तरीके से आपको सेंटर बना लेना है। उसके बाद हम यहाँ पर रखेंगे पेंसिल और ये निशान खींच देना है। ये निशान हमने खींच दिया। अब हमको क्या करना है, तो देखिए यहाँ से ही हमको राउंडिंग देना है इस तरीके से। अब अगर आपको शुरुआत में अगर नए हैं तो पहले कागज़ पे काट लें, अच्छे से कट जाए, फिर उसको पैटर्न बना के निशान लगा के काट सकते हैं। शुरुआत में ही डायरेक्ट बुकरम पे ना काटें, क्योंकि हो सकता है आपसे गड़बड़ हो जाए, इसका आपको ध्यान रखना है। ये देखिए, तो इस तरीके से अब हम देखिए तो अब हम इसकी कटिंग करते हैं। तो ये हमारी गुलाई बिल्कुल ही मटके की तरह ही बनी है और वैसे हमारी अगर प्रकार नहीं लगाते हम ये तो हमारी गुलाई मटके की तरह नहीं बनती, हमारा चौकोर टाइप की गुलाई हो जाती। तो समझ गए ना? तो अब हम इसको काट लेते हैं। अब हमको आधा इंच बाहर निकाल के इस तरीके से निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पर दो मटके गले हैं कटिंग, ओके। तो यहाँ पर का जो हमने हिस्सा है डोरी वाला, इसमें हमने रखा है ये तीन इंच, और यहाँ पर का जो हिस्सा है यानी कि डोरी लगेगी तो वो रखा हमने साढ़े तीन इंच। डोरी आप कहाँ पर बांधते हैं, मतलब कहाँ पर बंधी हुई है, तो उसके हिसाब से आप इसकी मतलब ये ठोकर यहाँ पर ये बनी हुई है ये दे सकते हैं, क्योंकि डोरी जितनी भी चाहे नीचे आप बढ़ा सकते हैं चाहे ऊपर, लेकिन लगेगी यहाँ पर ही। अगर इसको आप डोरी को ऊपर लगाना चाहते हैं थोड़ा सा, तो इसको आप शेप को थोड़ा सा ऊपर दे से करके दे सकते हैं, जैसे कि इसमें दिया हुआ है। इसके नीचे लगाना चाहते हैं थोड़ा सा तो नीचे दे सकते हैं, क्योंकि आधा इंच हमारा ऊपर इसमें दबता भी है, इसका आपको ध्यान रखना है, ऐसा नहीं है दबेगा नहीं, तो दबता है ऊपर तो ये तीन इंच ऊपर रह जाएगा, तो ऊपर से तीन इंच ये डोरी परफेक्ट रहेगी। और ये चीज़ जितनी आपको कम करना हो आप अपने हिसाब से अकॉर्डिंग कम कर सकते हैं, जितनी भी आपको ज़रूरत हो। तो चलते हैं मशीन पे और बनाते हैं। सिंपल बनाने में कोई भी ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। तो देखिए हमने दोनों गले हैं, ये पिछला वाला हमने काटा था और ये अभी जो काटा है। तो अगर ये वाला आपको वीडियो देखना हो इस वाले का, तो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, उसकी हमने कटिंग करी है तो वो भी आप देख सकते हैं। पर आपको जब कटिंग करना है तो पहले आप कागज़ पे करें, आपका बिल्कुल परफेक्ट निकल आएगा गला, उसके बाद फिर आप बुकरम पे निशान लगा के फिर काटें, ओके। तो चलते हैं मशीन पे और बनाते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको कपड़ा लेना है, उसके बाद हमको तीन इंच पे निशान लगा लेना है, जैसा कि हमने तीन इंच चौड़ाई छोड़ी थी। और उसके बाद यहाँ पर बीचों बीच में एक कुटका लगा लेना है, नोच, और एक इधर और यहाँ पर। उसके बाद हम इसको खोलेंगे सिंपल सा। गले का जो भी सेंटर है नीचे का, उसमें हमको कट लगाना है इस तरीके से, और इसको अब हम ऐसे रखते हैं। तो ये कुटका, ये वाला कुटका, ये वाला कुटका मिला लेना, इससे आपका गला सीधा रहेगा, टेढ़ा वेड़ा इधर उधर नहीं होगा। और इसको हम यहाँ पर रखेंगे इस तरीके से, अच्छे से बैठा लेना है, बैठना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर हम एक कट देंगे, यहाँ पर कट देंगे।
उसके बाद हम यहाँ पर लगाएंगे सिलाई। सिर्फ पैर भर आपकी बुकरम दिखना चाहिए। उसके बाद ये बाकी का दबाव फालतू है, हमको छांट देना है। तो अब हम इसमें बनाते हैं। तो बैक साइड में ये बनेगा इस तरीके से, हम बीच सेंटर में, और ये इसका बीच सेंटर है सूट का, ये सेंटर है बीच का। तो इसको हम और ये वाला बीच का कुटका है, इसको मिला के ऐसे सबसे पहले इसको हम सीधा जड़ लेंगे ताकि इधर उधर ये भागेगा नहीं। तो तो ये हमारा गला इस तरीके से कंप्लीट हो गया। एक बार आपको चेक करके देख लेना इधर साइड में सिलाई हमारी ठीक लगी है या नहीं लगी है। अगर ना ठीक लगी हो तो दोबारा से आप लगा लें। तो यहाँ पर हम सेट करते हैं, यहाँ पर देखिए थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो देखिए अब हम काटते हैं इसको। गुलाई में जितनी आपकी सिलाई लगी होगी उतना ही गोल में आपका गला बैठेगा। अगर आपकी सिलाई टेढ़ी मेढ़ी हो गई तो वैसे ही गला की राउंडिंग भी आपकी टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी, इसका आपको ध्यान रखना है। ये हमने कटिंग कर दी। अब आपको कुटके लगा लेना है, कट लगा लेना है सिलाई के पास तक पूरे गले में, और सिलाई नहीं कटना चाहिए, इसका आपका ध्यान रखना है। तो अब हम डाल देंगे इसमें कच्चा। तो इसको हम पलटते हैं इस तरीके से और ऐसे करके अब हम कच्चा डालेंगे इसमें ताकि तुरपाई के लिए। ओके, तो इस तरीके से आपको ये डाल लेना है और लब नहीं आपके ऊपर चमकना चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से आप बना सकते हैं और इसकी डोरी बना के आपको लगाना होगी यहाँ पर और यहाँ पर, और उसके बाद जो है आप लटकन लगा सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर डोरी बांधने वाली लग जाएंगे। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।